Hello guys, welcome YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नई भर्ती आई है रेलवे की ओर। तो यहाँ पर चौदह हज़ार छियानवे पद, छः सौ छियानवे पद यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ किस प्रकार से हैं। तो देखिए, तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ ये पद किस प्रकार से हैं, कैसे बताए हैं मैंने। कुल पद यहाँ पर चौदह हज़ार छः सौ छियानवे हैं। तो देखिए यहाँ पर हम बात करते हैं पहले ए एल पी की। तो ए एल पी के पद 20 जनवरी से स्टार्ट हुए थे फॉर्म और 19 फरवरी लास्ट डेट थी, ठीक है। तो यहाँ पर ये ए एल पी के लोको पायलट के फॉर्म स्टार्ट हुए थे, ठीक है, जो कि पाँच हज़ार छः सौ छियानवे पद थे। कितने? पाँच हज़ार छः सौ छियानवे पद थे ए एल पी के, ठीक है। उसके बाद रेलवे ने 9000 पदों का नोटिफिकेशन, मतलब एक अपडेट दिया है हमें, ठीक है। अभी मतलब भर्ती आई नहीं है इसकी, लेकिन इसके फॉर्म कब से स्टार्ट हो रहे हैं ये आपको मैं बता दूं। एक नोटिफिकेशन दिया है किसने, रेलवे ने। तो देखिए ध्यान से देखिए, यहाँ पर पाँच हज़ार छः सौ नौ सौ छः सौ छियानवे पद हैं, ये किसके हैं, ए एल पी के, और नौ हज़ार ये पद बताए हैं किसने, रेलवे ने। तो इन दोनों को हम ऐड करेंगे तो यहाँ पर ये पद चौदह हज़ार छः सौ छियानवे पद। अब यहाँ पर Group D की बात करें तो यहाँ पर Group D का भी मतलब चर्चा चल रही है, ठीक है। तो इसके कितने पद आते हैं वो देखते हैं। रेलवे एक बात और कह रही है कि हम अब हर साल रेलवे की भर्ती निकालेंगे, ठीक है। तो इसलिए हमने इतने कम पद दिए हैं लोको पायलट के और यहाँ पर किसके, टेक्नी टेक्नीशियन के, ठीक है। तो अभी 9000 पदों की बात की है, टेक्नीशियन के भी 9000 पद आएंगे। अब यहाँ पर हम इसकी बात करेंगे, किसकी, टेक्नीशियन की बात करेंगे, औरों की बात बाद में करेंगे, और इनके बारे में मैंने आपको बता भी दिया है, ठीक है। डी ग्रुप की अभी चर्चा चल रही है, ठीक है। तो यहाँ पर रेलवे का जो टेक्नीशियन के पदों के बारे में जो बात करने वाले हैं, अभी मतलब फॉर्म कब स्टार्ट होंगे, कब इसका मतलब वो Exam होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, मतलब सारी डिटेल यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ जो उस नोटिस के अंदर थी, ठीक है, आने वाली है, ठीक है। और क्या क्वालिफिकेशन रहने वाली है, योग्यता क्या रहने वाली है, एज लिमिट क्या रहेगी, मतलब सारी बातें यहाँ पर हम करने वाले हैं। किसके बारे में, Railway Technician के बारे में। तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं Railway Technician के बारे में। तो यहाँ पर पूरी, तो यहाँ पर हम सारी बातें करने वाले हैं Railway Technician के बारे में, किस प्रकार से बने, ठीक है, योग्यता क्या होनी चाहिए, एज लिमिट। देखिए अब अगली स्लाइड के अंदर देखिए आप, तो यहाँ पर देख सकते हैं रेलवे नई भर्ती, ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। 9000 पदों की यहाँ पर बात हुई है कि 9000 पद आएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए इसकी जो योग्यता है, मतलब एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो यहाँ पर देखिए आईटीआई, ठीक है, और टेंथ में पीसीएम है, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ है। तो अगर आप ट्वेल्थ कर ली और पीसीएम आपके पास, तो आप Exam दे सकते हैं, मतलब फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। बीटेक है, डिप्लोमा है, तो आप आराम से कर सकते हैं। अगर आपके पास ट्वेल्थ में पीसीएम था और पीएस मतलब बारहवीं पास ही की है आपने, तो इसका फॉर्म आराम से अप्लाई कर सकते हैं। तो आप में लग जाएं, जुट जाएं। तो यहाँ पर देखिए फॉर्म की बात करें तो फॉर्म कब से स्टार्ट होंगे, मार्च अप्रैल के बीच फॉर्म भरे जाएंगे। Exam इसका होगा अक्टूबर और दिसंबर 2024, ठीक है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर फरवरी 2025 और एज बता देता हूँ यहाँ पर मैं, तो यूआर में यहाँ पर 1828 बताई गई है, ओबीसी में 1831, ठीक है, 18 से 31, और एससी एसटी में 18 से 33, इस प्रकार से ये एज रहेगी यहाँ पर। अब बात करते हैं कि इसका जो प्रोसेस क्या रहेगा, तो यहाँ पर C B T one, C B T two और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। तो यहाँ पर सी बी टी वन में 75 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 75 नंबर के, ठीक है, और 60 मिनट का टाइम दिया जाता है, 60 मिनट का टाइम दिया जाता है। इसमें क्या-क्या पूछा जाता है तो देखिए 10 नंबर का यहाँ पर करंट अफेयर पूछा जाता है जीके, ठीक है, 20 नंबर की साइंस, 20 नंबर की मैथ और 25 नंबर की रीजनिंग। इस प्रकार से 75 क्वेश्चन 75 नंबर के यहाँ से पूछे जाते हैं और 60 मिनट का टाइम दिया जाता है। और नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर 1/3 रहेगी। और यहाँ पर सी बी टी वन में 15 गुना को पास किया जाएगा, जितनी भर्ती है उनकी यहाँ पर 15 गुना पास किए जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर आगे बात करते हैं हम सी बी टी टू में क्या करना होता है। तो सी बी टी टू में जैसे लोको पायलट में मैंने आपको बताया था क और ब दो पेपर होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसको हमें पास करना होता है, ठीक है। ये 60 मिनट में होता है और 75 क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसमें, ठीक है। और अब देखिए ज़्यादा नो ज़्यादा हार्ड नहीं पूछा जाता इसके अंदर। और यहाँ पर देखिए क में क्या होता है, मैंने तो यही होता है जैसे लोको पायलट के अंदर पूछे जाते हैं क्वेश्चन, उसी प्रकार से यहाँ पर भी हमें अच्छे नंबर लाने पड़ते हैं पास होने के लिए, ठीक है। यहाँ पर इसमें क्वालिफाई है, ये पास करना होता है और इसमें हमें थोड़ा ध्यान देना पड़ता है, अच्छी पढ़ाई करनी पड़ती है। तो यहाँ पर 90 मिनट में 90 मिनट का पेपर होता है, इसमें 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, करंट अफेयर के 10 क्वेश्चन और मैथ के 25 क्वेश्चन और रीजनिंग के 25 क्वेश्चन और साइंस फिजिक्स के यहाँ से और इंजीनियरिंग के 40 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इस प्रकार से टोटल 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और 90 मिनट का टाइम होता है, ठीक है, और 100 ही नंबर के होते हैं।
उसके बाद यहाँ पर ये प्रोसेस होने के बाद इनके नंबर यहाँ पर ये पास करना पड़ता है साठ मिनट का, मतलब उसी टाइम होता है ये साठ मिनट का पिचहत्तर क्वेश्चन का टेस्ट, ठीक है। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, ठीक है। ये इसका प्रोसेस होता है किसका, Railway Technician का। तो मैंने आपको बता दिया, अभी मतलब कुछ चेंज भी हो सकता है थोड़ा मोड़ा, लेकिन ये चेंज नहीं होगा। C B T one, C B T two मतलब ऐसा इतना बड़ा चेंज नहीं कर सकते रेलवे, ठीक है। बढ़ा सकती है अपन, ऐसा नहीं कि सी बी टी वन ही होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से ये प्रोसेस रहता है इसका, किसका, Railway Technician का। और मैंने आपको ये ऊपर पद बताए हैं, तो आप ऐसा मत सोचिए कि कुल पद यहाँ पर मैंने जो एलपी और जो हमारे अभी टेक्नीशियन के जो पद बताए हैं वो मैंने ऐड करके यहाँ पर आपको बताया है, ठीक है। इन दोनों को ऐड किया है तो तभी ये चौदह हज़ार छः सौ छियानवे पद बने हैं। और रेलवे डी ग्रुप के पद पता नहीं अब कितने आएंगे, अभी मतलब कुछ कह नहीं सकते, तो इसकी चर्चा चल रही है। जो भी नोटिफिकेशन आता है, अपडेट आता है, मैं आपको बता दूंगा Railway Group D के बारे में, ठीक है। तो अभी तक Railway Group D के बारे में ऐसा कुछ कहा नहीं है, तो Railway Technician के बारे में कहा है, वो आपको मैंने बता दिया। इकतीस तारीख को कल नोटिस आया था, इकतीस जनवरी को, और आज एक फरवरी है, ठीक है। तो गाइज ये रेलवे से रिलेटेड एक छोटी सी वीडियो थी, तो आपको कैसी लगी कमेंट करें, और इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए एजुकेशन से रिलेटेड, Exam से रिलेटेड, ठीक है, सरकारी गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड, तो हमारे चैनल से जुड़े रहें। और यहाँ पर मैंने रेलवे भर्ती जो Railway Technician है इसके बारे में नौ हज़ार पदों के बारे में बताया है। तो यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन दी गई है वो ही दी गई है अभी Syllabus से, और इसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते, कुछ चेंज भी हो सकता है, ठीक है। और जो यहाँ पर नोटिस में लिखा है फॉर्म कब से स्टार्ट होंगे, तो मार्च से अप्रैल के बीच स्टार्ट होंगे और Exam अक्टूबर से दिसंबर के बीच होगा। तो ये उस नोटिस के अंदर लिख रखा है और नौ हज़ार पद आएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से उस नोटिस में ये बताया गया है, ठीक है। तो आपको एक छोटी सी वीडियो थी ये रेलवे की, तो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.